सोशल मीडिया मार्केटिंग की स्ट्राटिजी किस तरीके से बनाई जाती है अगर मैं अपनी बात करके चलूँ मेरे पास में कोई क्लाइंट आया उसके लिए हमको सोशल मीडिया की मार्केटिंग की स्ट्राटिजी बना दी है तो सबसे पहले तो मैं उससे समझूँगा कि उसका product क्या है और वो product किस के लिए है मतलब उसकी audience कौन है लड़का है, लड़की है, कहां रहते है, purchasing power कैसी है पहले audience को समझूँगा, उसके उनके product को समझूँगा उनका product है, उसके अंदर क्या खासियत है, क्या ऐसा अलग है उस product के अंदर, किस price bracket के अंदर आता है, फिर मैं इनके competitors उसको compare करके देखूँगा, जो वो काम कर रहे हैं, इनके competitor कैसे कैसे कर रहे है, और ये अपने competitor से कैसे अलग है, price differentiation लेके आ रहे है, quality differentiation लेके आ रहे है, या Vision differentiation लेके आ रहे है, price मतलब सस्ता लेके आ रहे, या फिर quality ज़्यादा अच्छी लेके आ रहे, price ज़्यादा ही है पर quality अच्छी है, या फिर भाई हमारा का कोई product लेता है हम trade लगाते है, vision लेके आ रहे, अगर हमारा कोई product लेता है तो भाई हम लड़कियों को पढ़ाते है आपका पैसा शिक्षा के अंदर जाता है आपका पैसा डैज जगा पे जाता है तो तूसरी चीज में यह समझनी कुछ करता हूँ कि वो जो client आया है उसके product के अंदर ऐसी क्या value है ठेक है उसके बाद इन द पहले आपको brand बनना है उसके बाद sales निकलनी शुरू होती है अगर आप long term vision पर जा रहे हो अगर आप ऐसा product निकाल रहे हो कि बस आज कल बेचो और निकलो गये हो जब तो बात लगे पर अगर आप long term vision पर सोच रहे हो तो आपको brand बनना है अगर brand बनना है तो आपको branding strategy बना जाना है और बेचना है यहाँ बहुत जार expensive products नहीं विकेगे यहाँ पर एक normal range के product विकेगे और जुरूरी नहीं है कि मेरेको अगर sales strategy पर जाना है में social media ही पकड़ना पड़ेगा हो सकता है मैं SEO भी साथ मैं पकड़ू affiliate marketing भी पकड़ू और मैं Google Ads भी पकड़ू वर्सिस अगर मैं branding की बात करके चलता हूं तो branding का goal क्या है हमको हमारे customer के दिमाग में च्छा जाना है अगर वो उस problem के बारे में सोचता है तो उसके दिमाग में मारा नाम आना चाहिए future में और over the period of time positioning होनी शुरू जा है positioning का मतलब वो हमारे brand को सबसे best brand मानना शुरू करते इस specific category के इंतर तो इसके लिए करना क्या पड़ेगा इसके दिमाग में recall create करना पड़ेगा और trust create करना पड़ेगा recall मतलब वो आपके brand के बारे में आए दिन देखता रहे देखता रहे देखता रहे और आप पर trust भी करें trust कैसे करेगा देखो simple सी आज का एक बहुत अच्छा तरीका हो गया influencer marketing अगर client के बाप budget है तो मैं इसको recommend करूँ influencer marketing influencers को approach करो उनको पैसा दो और वो आपकी add डालेगे आपके product के बारे मत आएगे तो उनका trust आपके product में आ जाएगा और वो product अपने आप ही logo तक motion लग जाएगा ideally कोशिश करो कि अगर आपको 5 integration करने है तो पांच ओ एक ही दिन एक ही time पर गरो तकि और वो same type के content creators पर गरो तकि यह audience वाली बंदा इसको भी देखता है इसको भी देखता है तो चार को देख रहा है पांच वे को नहीं देख रहा है example के लिए तो चारों से उसको एक ही signal मिल अब आज ये नई 3-3-5 रूंप ले रहा है फूंच तो 50 रूंप वाले भी बैटें फिलेंसर अमारे देश के अंदर तो इंफुलेंसर के आप पैसा देने के लिए नहीं है इसामपल या दूसरा तरीका क्या है शुर्शिल एड्ट चलाओ एड्स तो चला सकते हो ना इंफु की रिवीउस दालो, अपने प्रोडट के बारे में दालो, अगर आपके स्टेडी बना सकते, अपने प्रोडट के बारे में वो बना के दालो, और उसको मार्किट करो, हाँ, इफेक्ट जो स्पॉंसर्शिप से आएगा, वो बहुत तेज आएगा, कि पैसा भी लगेगा, पर अगर हम सोशल के इस तरीके से बात करके चलते हैं, तो दीरे-दीरे आएगा, बहुत अच्छा आएगा, और लॉंग तम आएगा, तो यहाँ पर इंस्ट्राइम पर भी ब्रैंडिंग कर र तो जुरूर नहीं है कि वो मेरा फैन टाइप्स बनेगा, या फिर मैं उसको कलकूर प्रोड़ बेच पाऊँगा, पर किसी ने अगर मेरी पांच-छे वीडियो देख ली ना, बस कहानी कता, मुझे और कुछ करने की जूरत नहीं है, काम हो गया मेरा, और किसी ने अगर पं प्रोड़ की चॉकलेट फ्री दूँगा, ऐसे वाले बात नहीं करने है, पर आपको वेल्यू क्रेट करने है,